एक बार में चेहरे का सारा मेल ऐसे रिमूव हो जाएगा जैसे कि आपने पार्लर से महंगा फेशियल कराया हो। किचन के रखे सामान से करे फेशियल और चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो लाएं। चेहरे का सारा मेल रिमूव कर सकते हैं एक बार में। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है ग्राम फ्लोर बेसन। बेसन हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करता है, चेहरे का सारा मेल रिमूव कर देता है और स्किन को सॉफ्ट और मुलायम बना देता है। तो एक चम्मच आपको लेना है ग्राम फ्लोर बेसन, ऐड करना है चावल का आटा, राइस फ्लोर। चावल का आटा कोरियन में भी लोग इसका यूज़ करके अपनी skincare करते हैं और ये नेचुरल स्क्रब का वर्क करता है। चावल के आटे के जो छोटे-छोटे पार्टिकल होते हैं वो हमारी स्किन से डेड सेल्स को रिमूव करते हैं, वाइट हेड्स को रिमूव करते हैं, स्किन को एकदम सॉफ्ट और क्लीन कर देते हैं। हमारी स्किन पर जो भी मेल होता है उसको रिमूव कर देता है चावल। अब आपको इसमें ऐड करना है अम्बा हल्दी। मैंने अम्बा हल्दी ऐड की है एल्प्स गुडनेस की। अम्बा हल्दी हमारी स्किन को निखारने का काम करती है, पिगमेंटेशन को दूर करती है और झाइयाँ काले निशान को भी दूर करती है। नेक्स्ट मैंने इसमें ऐड किया है कर्ड दही। दही हमारी स्किन से दाग धब्बे, झाइयाँ, काले निशान को दूर करता है, स्किन पर ग्लो लाता है। जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है वो इसमें दही ऐड करें। यदि आपकी स्किन नॉर्मल है तो आप इसमें चाहें तो कच्चा दूध ऐड कर सकते हैं। दही हमारी स्किन को जो भी टैनिंग होती है उसको भी दूर करता है, स्किन को ग्लोइंग बनाता है। दही में लैक्टिक एसिड होता है। अब आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, अच्छे से मिक्स करना है। इसमें जो भी इंग्रेडिएंट हमने ऐड करे हैं वो सारे नेचुरल है और हमारे घर के हैं और इससे आप अपने चेहरे पर सारा मेल रिमूव कर सकते हैं, वो भी 10 से 15 मिनट में आपका फेस एकदम क्लीन और सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसको अप्लाई करने से पहले अपने फेस को अच्छे से धो ले, वॉश कर ले। फेस को क्लीन कर कर ही आपको इसको अप्लाई करना है पूरे फेस पर। और आप चाहें तो इसको नहाने से पहले लगाएं, जिससे कि आपके कपड़े भी गंदे नहीं होंगे और आप इसको नेक पर भी अच्छे से लगा सकते हैं। आप इसे हाथ पैरों पर भी यूज़ कर सकते हैं और इससे आपके फेस पर जो भी सारा मेल हो जाता है, हमारी स्किन पर बहुत ज़्यादा टैनिंग हो जाती है, धूल मिट्टी ये सब हमारे फेस पर जमा हो जाते हैं, जिससे हमारी स्किन बहुत ज़्यादा डल लगने लग जाती है। तो आपको क्या करना है, इसको बनाना है और पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लेना है। और ये आपकी स्किन से जो जिनकी स्किन पर बहुत ज़्यादा वाइट हेड्स हो जाते हैं, स्किन बहुत ज़्यादा डल लगती है, वाइट हेड्स बहुत आसानी से एक बार में ये आपकी स्किन से जो छोटे-छोटे वाइट हेड्स हो जाते हैं वो जो देखने में बहुत ही ज़्यादा गंदे लगते हैं, तो वो एक बार में ही रिमूव हो जाएगा और आपकी स्किन एकदम सॉफ्ट कर देते हैं, क्योंकि इसमें जो चावल का आटा है वो नेचुरल स्क्रब का काम करता है और ये आपकी स्किन को एकदम क्लीन और इतना सॉफ्ट बना देगा जैसे कि आपने पार्लर से फेशियल कराया हो। जिस तरह से हम पार्लर से फेशियल कराते हैं उस तरह से हमारे किचन में इंग्रेडिएंट हैं जिससे भी हम अपने फेस पर पार्लर से भी ज़्यादा ग्लो ला सकते हैं, वो भी कम बजट में। और आप अपने टाइम को भी बचा सकते हैं और अपने स्किन को हार्म भी नहीं होने देंगे, क्योंकि जो पार्लर वाला फेशियल होता है वो किसी को सूट होता है और किसी को नहीं होता है। और जो नेचुरल चीज़ें होती हैं वो सभी की स्किन को सूट भी करती है और कोई स्किन को साइड इफ़ेक्ट भी नहीं करती है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारी स्किन के लिए। तो मैंने इसको पूरे फेस पर अच्छे से लगा लिया है। आपको क्या करना है, इसको लगाकर कम से कम दस मिनट के लिए छोड़ देना है। दस मिनट के बाद में आपको क्या करना है, अपने फेस को पहले गीला कर लेना है। जब ये ड्राई हो जाए तब अच्छे से पहले फेस को गीला करें। गीला करने के बाद में बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से आपको मसाज करना है नीचे से ऊपर की ओर। हाथों को इस तरह से गोल गोल घुमाते हुए आपको मसाज करना है नीचे से ऊपर की ओर। चिन से आपको स्टार्ट करना है, इस तरह से आपको मसाज करना है। इससे क्या होगा, आपकी स्किन पर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, जिससे आपके फेस पर ग्लो आएगा। यदि समय से पहले झुर्रियाँ आ गई हैं फेस पर तो आपको मसाज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मसाज करने से हमारे फेस पर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और जिससे हमारी स्किन टाइट भी होती है और साथ में हमारे फेस पर ग्लो भी आता है। तो मसाज करने से हमारी स्किन टाइट होती है, जैसे कि फाइन लाइंस रिंकल दिखने लगे हैं, समय से पहले झुर्रियाँ आ गई हैं, आँखों के नीचे बहुत से लोगों को लाइनें बनने लग जाती हैं। तो मसाज करने से क्या होता है, फाइन लाइंस रिंकल ख़त्म होती है और जो झुर्री आती है वो दूर होने लगती है धीरे धीरे करके। तो अच्छे से आपको मसाज करना है, इससे आपके फेस पर बहुत अच्छा ग्लो आएगा और आपकी स्किन इतनी ग्लो करेगी जैसे कि आपने पार्लर से महंगा फेशियल कराया हो। तो अच्छे से आपको मसाज करना है बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से, इस तरह से, जिस तरह से मैं मसाज कर रही हूँ। आप देखेंगे आपकी स्किन पर इतना अच्छा ग्लो तो आएगा, साथ में आपकी स्किन एकदम सॉफ्ट हो जाएगी, एकदम मुलायम और चिकनी हो जाएगी। तो नेचुरल चीज़ों का यूज़ करके आप भी अपने फेस को एकदम चमका सकते हैं। तो अच्छे से आपको कम से कम मसाज करना है, दस से पंद्रह मिनट तक अच्छे से आपको मसाज करना है। और मसाज करने के बाद में आपको नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश कर लेना है। जब आप अपने फेस को वॉश करेंगे तो आप देखेंगे, आप देख सकते हैं स्किन कितनी साफ़ हो जाती है और स्किन एकदम चिकनी और सॉफ्ट और मुलायम हो जाती है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care और वीडियो को फुल वॉच करने के लिए थैंक यू.